दिल्ली के गिरफतार मुख्यमंत्री अर्विंद के जरिवाल और जार्खन के गिरफतार पूरु मुख्यमंत्री हिमंत सोरेंड के समर्थन में इंडिया गुट के आलानेता रविवार को दिल्ली के रामलीला मैदान में जमा हुए उन्होंने लोगों से लोगसभाचुनाओं में बीजेपी को वोट न देने की अपील की उन्होंने कहा कि लोगतंत्र और सम्विधान को बचाने के लिए ऐसा करना समय की मांग है जिस दिन ये सम्विधान खत्म हो गया उस दिन ये हिंदुस्तान नहीं बचेगा इसको पुलीस से घंकी से नहीं चला जा सकता है ये जो सम्विधान है हिंदुस्तान की चंपा की अवाज है हिंदुस्तान के दिल की धरकन है इसको जिस दिन खत्म कर दिया गया उस दिन यहाँ पे हिंदुस्तान नहीं बचेगा अजमारा मकसद सरभी है, हम सब आईन को बचाएं, आज गॉंसेटीशन को बचाएं, आज गॉंसेटीशन पर हमदा है, आप देखें, शीफ जस्टिस अव इंडिया को भी दंगिया दी जा रहे हैं, यह आल है हमारा, यह बात चुनिये, लोग तंत्र बचाओ रैली में, इंडिया ब्लॉक में शामिल लगभग सभी पार्टियों की नेता शामिल थे, उन्होंने बीजेबी के विरोध में जोशीले भाशन दिये, और लोगों से इंडिया ब्लॉक के उमिद्वारों को समर्थन देने की अपील की, के लिए ब्लॉक में जोग नारा लगाते हैं अपकी बाद चार्सो बार, कुछ बहु बोलेंगे, लेकिन एक बाते हैं, जन्ता ही मालिक हैं, आप मालिक हैं और आप प्रोटेकरना हैं कि देश के साशन में कौन बैठवेगा काम करेगा. जो मालिका दोखना हैं जो भुट खू ने माध संडुट सव्टी उस मीषख लगाते हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल की पत्नी सुनीता केजरिवाल और जेमेम नेता हिमन्द सोरेणं की पत्नी कलपना सोरेणं ने भी रैली को समवधित किया उन्होंने भ्रस्टाचार के कथित मामलों में अपने पतियों की गिरफतारी पर केंदर सरकार की आलोशना की सुनीता केजरीवाल ने अपने पती की एक चिठी पढ़ी उन्होंने कहा कि ये चिठी उन्होंने E.D. की हिरासत से भेजी थी कई बार मुझे लगता है कि अजादी की लड़ाई में वो एक फ्रीडम फाइटर थे जो देश के लिए लड़ते लड़ते शहीद हो गए इस जन में भी केजरीवाल जी को शायद धारत मा के संघर्श के लिए ठेचा है भारत में बाबा साहिद जी के संघर्थान के प्राप जितनी भी क्यारंटिया है उन्हों सभी को एंड़िय सरकार के द्वारा उसे नश्च किया जा रहा है इसके ग्यारंटियों के ग्यारंटियों डॉल लेगा। जिन्होंने एक एक करके हमारे संभीधानिक संसाओं के संभीधानिक बूलेओं को तहस नहिस किया है। हम सब को पता ये कोई चुनावी रैली नहीं है। अपनी दो बेहनें इम्मत से लड़ रही है। अगर बेहन हिम्मत से लड़ रही है तो भाई कैसे पीछे रहेगा। और इसलिए हम सब दोनों अपनी जो भाईने हैं गल्पनाजी हैं सुनिताजी हैं आप चिंता मत करो। सिर्फ हमें नहीं पुरा अपना देश हिंदूस्तान आपके साथ में हैं। उद्धाव ठाकरे ने बीजेपी पर E.D.C.B.I. और आयकर विभाग के गलत इस्तेमाल का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि बीजेपी को एलान कर देना चाहिए कि तीनों उसकी सहयोगी एजन्सियां हैं। कॉंग्रेस अध्यक्ष मल्लिकारजुन खडगे ने भी कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी विपक्षी दलों और नेताओं को धमकाने के लिए इन संसाओं का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। कॉंग्रेसी को एक एक करके हमारे संस्तों को वो खराब कर रहे हैं। उसका ऐसा घर इस्तमाल कर रहे हैं। चाहे वो ED हो, चाहे वो CBI हो, चाहे वो CVC हो, चाहे वो CBI हो। इन संस्तों का दुर्प्यों करके एक-एक नेता को डरा रहे हैं। यहाँ तक की पार्टी के लोगों को भी डरा रहे है। AAP के दिल्ली प्रदेश सन्योजक गुपाल राय ने कहा कि रामलीला मैदान एक इतिहासिक जगह है जिसने देश के इतिहास को कई बार बदला है। इस रामलीला मैदान वो इतिहासिक मैदान है जिसने भारत के इतिहास को कई बार बदला है। इस रामलीला मैदान ने जब जब देश के अंदर संकट मैदा हुआ है। इस रामलीला मैदान से बदलाओं की आवाज उठी है, इस रामलीला मैदान से परिवर्टर की आवाज उठी है। BDP प्रमुख महबूबा मुफ्ती ने कहा कि जम्मू कश्मीर में पिछले पांच सालों से विपक्षी दलों के नेताओं को जूटे आरोपों में जेल में डाला जा रहा है। आपके चुने हुए नुमाइनों की बात कर रही हूँ, जिनको आप लोग वोड डालके MLA बनाते हैं, लोग सबा मिंबर बनाते हैं, चीफ मिनिस्टर बनाते हैं, मिनिस्टर बनाते हैं, कैसे उनके करप्षिन के चार्जिस लगाके, बिना कोई वकालत के, बिना कोई कारव रामलीला मैदान में रविवार को आयोजित लोगतंत्र बचाओ रैली के जर्ये इंडिया गुट ने लोगसभा चुनाओ से ठीक पहले अपनी ताकत और एक ताका प्रदर्शन किया